Jhajjar से विधायक और पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल ने Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत की है। इस दौरान राज्यपाल पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि राज्यपाल का अभिभाषण नीरस और निराश कर देने वाला था। साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार शिक्षा को लेकर गंभीर नहीं है, प्रदेश में शिक्षा व्यवस्था बेहतर हो, इसके लिए कांग्रेस मजबूती से आवाज उठाती रहेगी।
Haryana विधानसभा सत्र का दूसरा दिन था। काफ़ी नोकझोंक भी देखने को मिली। राष्ट्रपति का, राज्यपाल का अभिभाषण हुआ और उस अभिभाषण पर चर्चा के बाद किस तरह की तस्वीर निकल कर आई, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ पूर्व शिक्षा मंत्री Haryana की और Jhajjar से विधायक गीता भुक्कल जी हैं। गीता जी, कैसा रहा आज का दिन? अभिभाषण पर क्या कुछ कहना है आपको? कैसा रहा राज्यपाल का अभिभाषण?
महामहिम राज्यपाल महोदय ने जो अभिभाषण दिया बड़ा ही निराशाजनक और नीरस था। कोई विजन डॉक्यूमेंट नहीं था उसमें। सरकार के द्वारा जो 2014 के मैनिफेस्टो में किए गए वादे थे उनका कोई जिक्र नहीं था। इन्होंने 2019 एजुकेशन पॉलिसी का जिक्र किया है और ये कहा है कि हम उसको लागू करेंगे। 2009 का शिक्षा का अधिकार कानून, जिसमें पहली से लेकर आठवीं तक मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा की बात थी। पाँच साल बीत गए, बोर्ड की परीक्षाएं शुरू नहीं करवा पाए। अब उसमें विजन डॉक्यूमेंट में लिखा है, अभिभाषण में लिखा हुआ था कि हम बारहवीं तक फ्री एंड कंपलसरी एक्ट को लागू करेंगे, तो जरूर लागू करें। और मैं समझती हूँ शिक्षा के नाम पर किसी भी प्रकार की राजनीति नहीं होनी चाहिए।
इसमें एक बात ये आती है, आपने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बात कर रहे थे मुख्यमंत्री कि हम बनाएंगे, आपने दोनों की दोनों ही पार्टियों की घोषणाओं का जिक्र किया, तो उनका कहना है कि हम पंद्रह दिन के अंदर दोनों की जो लगभग एक जैसी घोषणाएं हैं या इसके अलावा जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रदेश के लोगों का फ़ायदा हो तो उस तरह के हम काम करेंगे। क्या लगता है आपको कि जो सरकार गठबंधन की बनी है, क्या वो उन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम्स को लेकर आगे बढ़ पाएगी और मजबूत मजबूती के साथ प्रदेश का विकास कर पाएगी?
देखिए, प्रदेश में नई सरकार गठित हुई है, बीजेपी और जेजेपी, जिनके की दोनों की विचारधारा बहुत ज्यादा अलग थी, एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़कर आए, सरकार बनी है। हम शुभकामनाएं देते हैं, उम्मीद करेंगे सरकार अच्छे ढंग से काम करे और प्रदेश को तरक्की के राह पर आगे लेकर जाने का काम करे।
गीता जी, विपक्ष की तरफ से सवाल उठाए जाएंगे, आप लोगों ने कहा भी कि हम मजबूती से विपक्षी भूमिका का अदा करेंगे, आप शिक्षा मंत्री रही हैं, क्या कुछ इस तरह की कोशिशें भी होंगी? क्या सरकार सुनती है विपक्ष के उन लोगों की बातें जिनके पास अच्छे आइडियाज़ होते हैं, खासतौर से शिक्षा की मैं बात करूं क्योंकि बहुत अहम विषय है?
देखिए, सरकार कभी भी गंभीरता से नहीं लेती। उम्मीद करेंगे इस बार जो है सरकार से खासतौर से जो कॉमन इश्यूज हैं, प्रदेश के हित में इशू हैं, युवाओं के रोजगार से जुड़े हुए इशू हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूट से जुड़े हुए हैं, उनकी क्वालिटी एंड क्वांटिटी, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के नंबर बढ़ाने से कुछ नहीं होगा जब तक उसमें हम क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे पाएंगे।
कभी जिक्र किया गया कि पचानवे प्रतिशत नौकरियों में Haryana के ही नौजवानों का, Haryana के युवाओं का, उनको ही मिलेंगी। जेजेपी पचहत्तर प्रतिशत की बात करी थी, लेकिन शायद इस तरह का जिक्र मुख्यमंत्री ने कहा कि हम तो पचानवे प्रतिशत की बात करते हैं। इसको आप किस तरह से देखते हैं?
बड़ा ही मजाक लग रहा है। अभी पीछे से जो एसडीओ की भर्ती हुई थी, अस्सी में से अठहत्तर बाहर के थे, केवल मात्र दो बच्चे हमारे Haryana के थे।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए गीता जी। गीता भुक्कल Jhajjar से विधायक हैं, पूर्व शिक्षा मंत्री हैं और शिक्षा की बात उन्होंने ज़्यादा की और एक अहम विषय भी है। बाकी उन्होंने कहा कि जहां भी अगर ये लगा कि सरकार जनता के हित की बात नहीं कर रही तो फिर एक मजबूत विपक्ष होने के नाते वो सरकार को याद दिलाने की कोशिश करेंगे और पूरी तरह से घेरने की कोशिश करेंगे। अपने कैमरा पर्सन जतिन के साथ मनासिर कुरैशी, Khabrain Abhi Tak के लिए।